हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. देखिए पार्ट वन में हमने लास्ट तीसरे नंबर का क्वेश्चन करा दिया था स्टेनो हिंदी से। देखिए तीसरा नंबर का लास्ट क्वेश्चन कौन सा था? शब्द के मध्य तथा अंत में बिना स्वर के यदि ह व्यंजन आए तो उसे किस प्रकार बनाया जाएगा? तो या मैं बताया था करेक्ट आंसर बिंदु ना। शब्द के मध्य में अंत में बिना स्वर के यदि ह व्यंजन आए तो उसे बिंदु प्रकार से बनाया जाएगा। अब हम इससे आगे पहले क्वेश्चन पे चलेंगे, यानी कि 31 नंबर आज की वीडियो से स्टार्ट होगा। देखिए 31 नंबर का क्वेश्चन है, स स व्यंजनों में पूर्व कोई स्वर होने पर उसे कैसे पढ़ा जाएगा? तो स स व्यंजनों से पूर्व कोई स्वर होने पर उसे ऊर्ध्वगामी द्वारा पढ़ा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ह व्यंजन किस प्रकार से बनाया जाता है? तो ह व्यंजन दिए गए सभी यानी कि अधोगामी, डैश और बिंदु सभी प्रकार से बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी थ्री नंबर, ह व्यंजन अकेला आने पर कैसे बनाया जाता है? तो याद रखिए ह व्यंजन अकेले आने पे अधोगामी द्वारा बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौंतीस नंबर, दिया है म र ल तथा ड अधोगामी व्यंजन से पहले ह व्यंजन आए तो उसे कैसे बनाते हैं? तो उसे डैश द्वारा बनाते हैं। थर्टी फाइव नंबर का क्वेश्चन है, अंतिम स्वर न होने पर ज का प्रयोग किस प्रकार किया जाता है? तो अंतिम स्वर न होने पर ज का प्रयोग हम वृत्त से करते हैं, वृत्त ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सिक्स नंबर। देखिए सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो एक भी क्वेश्चन मिस ना करें, सारे क्वेश्चन को बाई हार्ट याद कर लें। थर्टी फाइव नंबर का क्वेश्चन है, अंतिम स्वर न होने पर ज का प्रयोग किस प्रकार किया जाता है? तो अभी हमने बताया वृत्त से। सवर्त जब आरंभ में आता है तो किस प्रकार दर्शाया जाता है? तो सवर्त जब आरंभ में आता है तो उसे हम दाएं से बाएं की ओर दर्शाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स स ज स बनाते वक्त रेखाओं के साथ साथ का भी इस्तेमाल किया जाता है, किसका? कोण, वृत्त, हुक्का। तो करेक्ट आंसर है यहाँ पे वृत्त हो जाएगा, वृत्त का प्रयोग करते हैं स स ज स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है अड़तीस नंबर, व्यंजन ज के लिए आशुलिपि में क्या प्रयोग होता है? तो व्यंजन ज के लिए आशुलिपि में जो प्रयोग होता है वह है वृत्त। देखिए सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और आप सभी पार्ट प्लेलिस्ट में जाकर स्टेनो, ठीक है, स्टेनो हिंदी एमसीक्यू के नाम से होगा प्लेलिस्ट एंट्रेंस एग्जाम के लिए CTI का, तो वहां से आप देख सकते हैं सारे video. Next question thirty nine number, क व्यंजन के बाद अष्ट आने पर किसका प्रयोग किया जाता है? तो क व्यंजन के बाद अष्ट आने पर हम छोटे चाप का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़ा वृत्त बड़ा वृत्त किस ध्वनि के लिए इस्तेमाल किया जाता है? तो बड़ा वृत्त इस्तेमाल किया जाता है स्व और सस के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छोटे चाप वृत्त का प्रयोग निम्न में से किसके लिए किया जाता है? तो छोटे चाप वृत्त का प्रयोग निम्न में से षट के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, आशुलिपि ने अनुनासिक स्वर प्रकट करने के लिए स्वरों की जगह क्या इस्तेमाल किया जाता है? तो आशुलिपि में अनुनासिक स्वर प्रकट करने के लिए हम जो इस्तेमाल करते हैं वो होता है वृत्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी थ्री, काम की ध्वनि को आशुलिपि में प्रकट करने के लिए रेखा के सामने क्या लगाया जाता है? तो काम की ध्वनि की आशुलिपि के प्रकट करने के लिए रेखा के सामने हम डैश लगाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वक्र रेखाओं पर कौन सा हुक बड़े हुक के रूप में लगाया जाता है? तो वक्र रेखा पर ल हुक बड़े हुक के साथ लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फाइव नंबर, सन के स्थान पर यदि शाय आए तो अंतिम वृत्त में क्या जोड़ा जाएगा? तो शय के स्थान पर शाय आए तो अंतिम वृत्त में हम हुक को जोड़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सिक्स नंबर, अधिकरण का प्रयोग करते समय वक्त तृतीय स्थान पर स्वर आने पर व्यंजन रेखा को लिखा जाता है तो किससे लिखा जाता है? लाइन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब शब्द के अंत में तर, तार, डर, डार आए तब किसका प्रयोग होता है? तो दुगुनीकरण का प्रयोग होता है। जैसे तर, तार, डर, डार ऐसे वो शब्द आए तो किसका? दुगुनीकरण का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनता को प्रकट करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो जनता को प्रकट करने के लिए हम ज रेखा का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रारंभिक हुक से पहले स या स्व आने पर हुक की जगह किसका प्रयोग किया जाता है? तो प्रारंभिक रूप से पहले स या स्व आने पर हुक की जगह हम वृत्त का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आशुलिपि में गार के लिए रेखा अक्षर का क्या किया जाता है? तो आशुलिपि में गार के लिए रेखा अक्षर का जो प्रयोग किया जाता है वो है दुगुनीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है 51 नंबर, श्रुति लेख लिखने के कागज पर यह लिखा जाना चाहिए। क्या लिखा जाना चाहिए श्रुति लेख के लिखने के कागज पर? तो याद रखिए हम उस पर तारीख, समय और बैठक सिर्फ सभी लिखते हैं, यानी कि ये सभी लिखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 42 नंबर, श्रुति लेख के वक्त प्राप्तकर्ता के बारे में क्या जानकारी जरूरी है? तो श्रुति लेख के वक्त प्राप्तकर्ता के बारे में हम क और ख के दोनों यानी कि पता और नाम दोनों लिखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पत्र में प्राप्तकर्ता के बारे में क्या जानकारियाँ होती है? तो पत्र में प्राप्तकर्ता के बारे में देखिए, नाम, पता, पदवी, ये सभी होते हैं जानकारियाँ पत्र प्राप्तकर्ता के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेषक के नाम के साथ भी दिया जाता है। क्या दिया जाता है प्रेषक के नाम के साथ? तो याद रखिए उसका हस्ताक्षर दिया जाता है प्रेषक के नाम के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है पचपन नंबर, टाइप करते समय इनमें से किन अशुद्धियों की संभावना ज़्यादा रहती है? तो टाइप करते समय सबसे ज़्यादा जो त्रुटि होती है वो होता है संख्या, क्रमांक और दिनांक, यानी कि ये सभी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक अधीनस्थ कर्मचारी को उत्तरदायी होना चाहिए। तो प्रत्येक अधीनस्थ कर्मचारी को उत्तरदायी होना चाहिए एक अधिकारी के प्रति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकेंद्रीकरण में अधिकारी निर्णय लेने का अधिकार देते हैं। तो करेक्ट आंसर अपनी प्रतिनिधि को विकेंद्रीकरण में अधिकारी निर्णय लेने का अधिकार देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 58 नंबर दिया है, कार्यालय सेवाओं में केंद्रीकरण पर प्रमुख लाभ है। तो कार्य कार्यालय में सेवाओं में केंद्रीकरण का प्रमुख लाभ है कार्य का समान प्रवाह, लचीलापन, और दूसरा जो लाभ है इसका कार्यालय सेवा को निष्पादन की लागत में कमी करना, यानी कि दो, दोनों ऑप्शन सही है। इस प्रकार डी ऑप्शन क और ख हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रमिक अनुभाग कार्यालय में कौन सा कार्य करता है? तो क्रमिक अनुभाग कार्यालय में वो अपने कर्मचारियों का प्रतिचयन करता है, कर्मचारियों का प्रशिक्षण करता है और तरक्की करता है। ये सभी किसका काम है? क्रमिक अनुभाग कार्यालय में। तो दिए गए सभी ऑप्शन सही होंगे, डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, कार्यालय विभागीय का प्रमुख कारण कौन सा है? तो प्रमुख कारण कार्यालय विभागीय का प्रमुख कारण जो है विशिष्टीकरण भी है, जिम्मेदारियां निश्चित करना भी है और अधीनस्थ कर्मचारियों का निरीक्षण करना की सीमा भी है। तो इस प्रकार उपरोक्त सभी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार हमने इस वीडियो में 30 एमसीक्यू आपको बताया और पार्ट वन में भी 30 एमसीक्यू कराया। इस प्रकार 60 क्वेश्चन हो जा रहे हैं जो आपकी प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। CTI steno Hindi MCQ entrance exam लिख, लिखा है, उससे आप देख सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अधिक से अधिक शेयर करिए। और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को भी नोटिफाइड कर दीजिए। Okay, thanks for watching this videos.